आज के वीडियो में प्रभाविता और अप्रभाविता में अंतर समझाएंगे, जो बोर्ड परीक्षा में आने वाला है, यानी आएगा जरूर। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, NCERT का क्वेश्चन है और NCERT से ही बोर्ड परीक्षा में पूछा जाता है। चलिए इसके अंतर को समझा देते हैं। देखिए, पहला अंतर है जब विरोधी लक्षणों वाले विरोधी लक्षणों वाले दो पौधों के बीच संकरण यानी क्रॉस करवाया जाता है, संकरण यानी क्रॉस कराया जाता है, कराया जाता है, तो उनमें से जो लक्षण प्रकट होता है, प्रकट होता है उसे प्रभावी लक्षण, प्रभावी लक्षण कहते हैं। और इस घटना को, इस घटना को प्रभाविता कहते हैं। देखिए कहा गया है जब विरोधी लक्षणों वाले दो पौधों के बीच संकरण कराया जाता है, तो कोई दो पौधे ले लीजिए विरोधी लक्षण वाले, मान लीजिए कि एक शुद्ध लंबा पौधा था, शुद्ध लंबा पौधा था, और यहां शुद्ध बौना पौधा ले लीजिए, शुद्ध बौना पौधा ले लीजिए। कहा गया है जब विरोधी लक्षणों वाले दो पौधों के बीच संकरण कराया जाता है, तो विरोधी लक्षण हो गया, शुद्ध लंबा है, शुद्ध बौना है, विरोधी लक्षण हुआ, और इनके बीच क्रॉस करवाया गया या संकरण करवाया गया, तो उनमें से जो लक्षण प्रकट होता है, तो देखिए यहां पर कौन सा लक्षण प्रकट हुआ था, शुद्ध लंबा था तो यहां लंबा प्रकट हुआ था, तो लंबा था, लंबा प्रकट हुआ, जो लक्षण प्रकट होता है उसे प्रभावी लक्षण कहते हैं। तो ये क्या हुआ, प्रभावी हो गया लक्षण, और इस घटना को प्रभाविता कहते हैं। ये जो पूरी घटना चल रही है इसे क्या कहा जाता है, प्रभाविता कहा जाता है। जबकि जो अप्रभाविता है इसमें क्या होता है, जब विरोधी लक्षणों वाले लक्षणों वाले दो पौधों के बीच, पौधों के बीच संकरण कराया जाता है, कराया जाता है तो जो लक्षण, जो लक्षण प्रकट नहीं होता है, प्रकट नहीं होता है उसे अप्रभावी लक्षण कहते हैं, लक्षण कहते हैं। और इस घटना को, घटना को अप्रभाविता कहते हैं। कहा गया है जब विरोधी लक्षणों वाले दो पौधों के बीच संकरण कराया जाता है तो जो लक्षण प्रकट नहीं होता है, इसमें क्या कहा गया था, जो लक्षण प्रकट होता है, इसमें कहा गया जो लक्षण प्रकट नहीं होता है उसे अप्रभावी लक्षण कहते हैं और यह घटना अप्रभाविता कहलाती है। देखिए दो प्रभावी लक्षण ले लीजिए, एक शुद्ध लंबा पौधा ले लीजिए, शुद्ध लंबा है ये, और एक शुद्ध बौना पौधा ले लीजिए, शुद्ध बौना। तो ये लंबा है, ये बौना है, दोनों के बीच में जब क्रॉस कराया जाता है या संकरण कराया जाता है तो यहाँ पर लंबा पौधा उत्पन्न होता है। कैसा लंबा था? संकर लंबा पौधा उत्पन्न होता है। तो देखिए लंबा ये था, लंबा ये, तो प्रभावी ये हुआ, लेकिन बौना प्रकट नहीं हुआ। यहाँ बौना था, यहाँ लंबा था, तो जो लक्षण प्रकट नहीं होता है, ये लक्षण प्रकट नहीं हुआ, इसलिए ये अप्रभावी लक्षण हुआ और यह पूरी घटना अप्रभाविता कहलाती है। अप्रभावी लक्षण है, प्रकट नहीं हुआ तो यह पूरी घटना क्या कहलाती है? अप्रभाविता कहलाती है।